दोस्तो नमस्कार जैहिंद यह है नागपूर का रेलवेव स्टेशन जो पहू थी अपने आप में सुंदर है आकर्सित है आप देख सकते हैं कभी नागपूर आये तो आप यहां आ करके देख सकते हैं तो चलिए हम जानते हैं अंदर जा करके यहां का क्या सिच्वेशन है क् हम अगर रेलवेव स्टेशन दे एक नमन प्रट फरम से बाहर के निकलते हैं जीट होते हैं तो बस थोड़ा ही दूर आगे जाने के बाद कितना यहां का जो है आप देखने में मतलम आकर्सित करते हैं वो सब आप देखिएगा तो यहां पर रेलवे स्टेशन जिस तरह का रेल का डिब्बे होते हैं इंजन होते हैं उसमें यहां पर रेश्टोरेंट बना हुआ है तो वहीं हम देखेंगे और जानेंगे देख सकते हैं जो पांकिया आम रेलवे स्टेशन के तरह जो है नॉर्मल यहां पर भी है मतलब कूली भाई सब और जो है ओटो डिरेवर सब यहां पर कैव अपिली बोलते हैं तो यह देख सकते हैं इंजन है बहुत पुराना मद्देरेल लिखा हुआ है यहां पर देख सकते हैं बहुत पुराना अंग्रियाजों की जमाने का अब आते हैं जो इंजन वाले कोईले वाले इंजन था वोईसे वाले था और हम आते हैं डबे ओर्जिनल वाले जिसमें रेस्टोरेंट खुला हुआ है है दी राम का तो यह यहां का बहुत ही आकर्सित करते हैं जो हमारे भाई कोई अगर टूरिस्ट हो या कोई भी यहां पर आते हैं तो ब्रेक फास्ट लंच डीनर हर चीज यहां पर कर सकते हैं असनेगर में पूराघ पूरा लंबा होटील के तरह है फैवेस्टाड वोटेल के तब बेटके यहां पर चाय नास्ता मत पुछ बी अगरे कुछ भी गर सकते हैं यह रहा यह देख सकते हैं जबरदस्त नाकपूर का यह रलो इस्टेशन है और बाहर का कितना मस्त रये देख स सकते हैं आप से दोस्तों जो हमारे चैनल पर पहली बार आया है तो प्रिजन में सपोर्ट करें सब्सक्राइब करें